ऩो का सद हमके dolphins कि इस वीडियो में जो टोपिक पढ़ेंगे वो है ऑसकी और टीस निदियाwire तो सबसे पहले इसके first point की बात करें तो जो term है यहाँ पर otitis and media इनका मतलब क्या होता है जो otitis है इस word का mean होता है inflammation of ear, itis word किसी भी word के पीछे जूढ रहा है तो उसका mean क्या inflammation और auto related to ear तो कहा inflammation हो रहा है, ear में, दूसरा जो media term में इसका mean है middle ear, तो otitis media का मतलब क्या हुआ कि जो middle ear है उसमें अगर infection या inflammation हो रहा है तो उस condition को क्या बोलेंगे, otitis media, next point है कि यह infection यहाँ पर कैसे होता है तो यहाँ पर एक word आता है eustachian tube या ET tube इसके बारे में आप लोगों ने सुना होगा जैसा मैं आपको एब डाइगराम के थूरू बता देता हूँ ET tube के बारे में यह जो अपना ear है, या outer ear है, इसके यहाँ से एक ear के नाल होती है और यहाँ पर होती है tympanic membrane उसके बार फिर जो middle ear स्टार्ट होता है जिसके अंदर ये रोसिकल्स पाए जाते हैं मेलियर इंकसेंट इस्टेपिज नेक्स्ट वन इसके बार फिर inner ear स्टार्ट होता है middle ear के बाद में ओके यह होता है तो यह जो middle ear है जो हमारा main region है जहाँ पर infection हो रहा है वो कैसे होता है कि यहाँ पर एक connection होता है middle ear और nasopharynx के बीच में जो nasopharynx होती है pharynx का पार्ट होता है nasopharynx तो इनके बीच में connection होता है जिसको बोलते है ET tube अब यह जो ET tube होती है इसका काम क्या होता है यह pressure maintain करके रखती है कहां maintain करके रखती है middle ear में क्यों maintain करके रखती है ताकि tympanic membrane rupture ना हो यह तो बात होगे general ET tube की अब होता क्या है कि अगर nasopharynx में किसी भी तरह का infection हो रहा है या जो respiratory tract है nasal cavity अगेरा अगर उनमें को infection हो रहा है तो क्या करेगा यहां से ET tube के थूरू reach कर जाएगा कहां पे middle ear में तो इस तरह से ET tube के थूरू infection पहुंसता है middle ear में और यहां पे infection cause होता है next point है it is the most common disease of middle ear in children and does occur in adults जो otitis media condition है यह ज़्यादा तर बच्चों में देखने को मिलती है adults में भी होती है बट ज्यादा case बच्चों में होता है ऐसा क्यों होता इसके पीछे भी एक वज़े होती है जो बच्चे होते हैं उनमें ET tube की जो shape होती है वो straight होती है यानि सीधी ET tube होती है connection जो होता है year और जो नेजो फेरिंग से इनके बीच में जो ET tube हो सीधी simple सीधी होती है इस वज़े से infection ज्यादा होने के chance होते हैं बट जो adults होते हैं उनमें क्या होता है ET tube इसे curve type होती है moody भी होती है जिस वज़े से infection easily यहां दीच नहीं कर पाता है तो आप समझ गए बच्चों में जो ET tube सीधी होती है इस वज़े से सीधा infection यहां पहुंच जाता है middle year में बट जो adults होते हैं इनमें जो ET tube होती है यह वह moody भी होती है कर्व होती है जिस वज़े से infection easily यह कान में पहुंच नहीं पाता है तो यह वज़े होती है बच्चों में infection जादा होने की तो अब next अब बात करते हैं इसके बाद अपन इसके classification की तो जो otitis media ही दो टाइप का होता है acute and chronic तो acute otitis media क्या होगा कि अगर condition sudden हो रही है और जो symptom से उनका onset एकदम हो रहा है अचानक से symptom arise हो रहे है कुछ time के लिए हो रहे हैं तो उसको क्या बोलेंगे acute otitis media और तो जंजली जो cause होती है वो bacteria होते है bacteria की वज़े से infection होता है ज्यादा तर next one है इसके बाद chronic otitis media क्रोनी क्या होगा कि अगर जो infection है वो बार बार हो रहा है repeated हो रहा है और लंबे time तक अगर infection चल रहा है ठीक नहीं हो रहा है तो उसको बोलेंगे chronic otitis media अब इसमें होता क्या है कि जो middle ear है उसके surrounding जो tissues होते हैं जो surrounding जो parts होते हैं medial ear के वो क्या होते हैं वो भी इसमें involved हो जाते हैं और वो भी damage होने लग जाते हैं तो उस condition को क्या बोलते है chronic otitis media next one यह तो बात होगे classification की अब बात करते हैं इसकी causes की तो इसमें जो main cause है वो bacterial cause होती है like steptococcus pneumonia bacteria haemophilus influenza and moraxella यह main bacteria होते हैं जो infection cause करते हैं next one इसके बाद वाइरल cause में बात करें तो rhinovirus and respiratory synchal virus यह RSC virus यह main virus होते हैं जो cause कर सकते हैं rhinovirus आपको पता है जो rhinitis condition cause करता है यानि inflammation is nasal cavity जो rhinitis condition होती है उस वज़े से infection cause हो सकता है year में क्यों होगा क्योंकि अगर nose में infection होगा तो ET tube के थूप कहां पहुँच जाएगा year में अग यहां पर कुछ risk factors भी हो सकते हैं जिनकी वज़े से भी infection cause हो सकता है like first one is family history अगर family में किसी को पहले हुआ है तो person में हो सकता है next one low birth weight जो बच्चे time से पहले जनम ले लेते हैं या जिनका birth weight कम होता है तो उनमें infection होने के chance जादा होते है next one altered immunity अगर किसी बच्चे की या किसी person की immunity low है तो दिखती सी बाते उनमें infection होने के chance ज्यादा होंगे next one is GERD यह क्या होता है gastroesophageal reflux disease इसमें क्या होता है कि जो insphincter है जो isophagus से उसके insphincter क्या होते हैं वो properly close नहीं हो पाते हैं इस वज़े से stomach के content का आने लग जाते हैं isophagus के थुरू pharynx में या mouth में ऐसा होता है reflux वाली condition होती है regurgitation होता है तो उस condition होता है क्या है कि अगर मालनो pharynx में जो stomach से acid वगेरा आ रहा है तो वो क्या करेगा वहां पर irritation करेगा infection कोस करेगा तो अगर वहां infection हो तो वहां से middle ear में infection पहुच सकता है next one is tonsillitis tonsillitis जो होते हैं वह भी pharynx में present होते हैं तो अगर वहां पर infection हो रहा है तो वहां से year में infection हो सकता है next one is measles dipteria and pertuses यह तीनों भी respiratory infections होते हैं measles तो virus की वज़े से होता है dipteria bacteria की वज़े से होता है और जो pertuses है यह भी bacteria की वज़े से होता है तो यह भी respiratory infections होते हैं तो अगर respiratory tract में infection हो रहा है तो possible है कि वह ET tube से middle ear में reach कर जाए और यह mostly बच्चों में देखने को मिलते हैं infection तो यह risk factor होते है otitis media के तो आपको समझ में आ गया इतना next one है इसकी pathophysiology तो इसमें mechanism क्या होती है कैसे condition occur होती है तो मैं उसकी पूरी आपको mechanism diagram के तुरू एक बार समझा देता हूं कि जो यह ear है यह ear के नल और यह जो middle ear और यह inner ear तो अब जो ET tube यहां से connect हो रही है कहाँ नेजो pharynx से यह नेजो pharynx तो अब होता क्या इसमें कि मानलो नेजो pharynx यह pharynx में किसी तरह का infection हुआ जो भी causative factors है infections वगेरा उस वज़े से क्या होगा कि जो यह ET tube है यह block हो जाएगी क्या हो जाएगी ET tube block हो जाएगी जिस वज़े से क्या होगा कि जो middle ear है इससे air pass out नहीं हो पाईगी क्या नहीं हो पाईगी middle ear से air का जो है pass out नहीं होगा यहां पे obstruction की वज़े से ओके तो अब क्या होगा जो air यहां से pass नहीं हो रही है middle ear से इस वज़े से middle ear में negative pressure हो जाएगा क्या हो जाएगा middle ear में negative pressure हो जाएगा next one यहां पे negative pressure होने की वज़े से जो middle year की cavity इसके अंदर क्या हो जाएगा effusion हो जाएगा means fluid का formation हो जाएगा यहाँ पर fluid भर जाएगा और जो यहाँ पर fluid भरेगा उस वज़े से यहाँ पर क्या होगा यहाँ पर जो infection है वो growth करने लग जाएगा जो media इतना आपको समझ में आ गया कि जो nasopharynx में infection हुआ उस वज़े से ET2 block हो गई और ET2 block होगी तो क्या होगा middle year में negative pressure increase होगा उस negative pressure की वज़े से यहाँ पर fluid का formation होगा और fluid अगर यहाँ पर भरेगा middle year में तो यहाँ पर microorganism की growth होने लग जाएगी और कौन सी condition cause होगी acute otitis media अब जो acute otitis media हुआ है उस वज़े से next क्या होगा कि अगर यहाँ पर repetitive infection हो रहा है बार-बार infection हो रहा है तो क्या condition होगी कि middle year के जो other parts है लाइक जो यह रोसिकल्स वगेरा है और जो surrounding tissues हैं वो भी damage होने लग जाएंगे और अगर surrounding tissues भी यहाँ पर damage हो रहे हैं बार-बार infection हो रहा है तो उस condition को क्या बोलेंगे chronic otitis media तो आपको यह condition समझी में आ गई pathophysiology ओके एक बार आप यह जो आप इसकी जो मैंने आपको notes दे रहे हैं आप यह देख लीजिए और pause करके आप इसको लिख सकते हैं जो यह देख लीजिए due to etiological factor जो भी mechanism हो रही है पोस करके आप इसको लिख लेना यह नीचे वाला point okay तो यह बात होगा इसकी pathophysiology की I hope यह समझ में आ गया होगा आपको next one अब बात करते हैं अपन इसकी के silence symptoms की तो first one नहीं यहां पर sudden and severe otalgia otalgia का mean होता है ear pain तो यहां पर person को बहुत तेज severe तरीके से कान में pain होगा जिसको बोलेंगे otalgia next one hearing loss भी यहां पर हो सकता है क्योंकि टिंपेनिंग membrane यहां पर अगर रप्चर हो जाए तो यहां पर hearing loss होगा next one is tinnitus tinnitus का मतलब होता है ringing sensation जो person होगा उसको कान में ऐसा सुनाई देगा कि घंटियां बज रही है को रिंगिंग sensations होंगे next one sense of fullness in the ear कान में भारीपन लगेगा क्यों लगेगा क्योंकि middle ear में fluid भर रखा है उस वज़े से person को कान में भारीपन लगेगा inflammation की वज़े से next one irritability रहेगी क्यों रहेगी क्यों परसन को सुनाई नहीं दे रहा है पेन हो रहा है तो चीड़ चीड़ा रहेगा पर परसन ओके next one mastoid tenderness जो mastoid bone है जो mastoid process है जो कान होता है outer यह उसके पीछे एक उबहर होता है जिसको बोलते है mastoid process तो यह पार्ट जो होगा इसमें swelling रहे है यह ओके next one है fever यहां पर देखने को मिल सकता infection की वज़े से next one headache भी रहेगा परसन को vomiting भी यहां हो सकती है vomiting और balance problem यह क्यों यहां पर देखने को मिलेगी क्योंकि आपको पता है inner ear में दो पार्ट होते हैं vestibular system and cochlea system cochlea system तो hearing में help करता हो जो vestibular system है वो balance maintain करके रखता है तो अगर यहां पर vestibular system भी affect हो रहा है तो परसन को vomiting और balance problem हो सकती है okay तो यह तो बात हो गए sign and symptoms की next one अब इसकी बात बात करें diagnostic evaluation की तो इसमें सबसे पहले person की history collect करेंगे जो present, past, medical and family history है वो collect करेंगे next one person का physical examination करेंगे जिसने person की जो ear वगेरा उसको check करेंगे तो जो swelling वगेरा यहां पर दिखाई देगी ear के पीछे भी okay next one audiometry test यहां पर कर सकते है इसका mean होता है जो hearing test करते है कि person को कितना ear सुनाई दे रहा है सुनने में कितनी problem हो रही है तो उसको बोलते है audiometry test next one यहां पर CT scan और MRI कर सकते है ear का next one यहां पर lab studies करेंगे जिसमें क्या करेंगे culture कराएंगे और check करेंगे कि जो microorganism है वह कौन सा है जो infection हुआ है वह कौन से bacteria वाइरस की वज़े से हुआ है अब बात करें next one इसके management की तो इसमें फर्स्ट वन है medical management तो यहां पर antibiotics दे सकते हैं अगर bacterial cause है तो इसमें कौन-कौन सी antibiotics दे सकते हैं लाइक amoxicillin sorry amoxicillin with clevenic acid यह combination में drugs दे सकते हैं effective treatment के लिए next one यहां पर analgesics और antiparatics drugs भी दे सकते हैं like PCM and ibuprofen pain और पे जो fever है उसको review करने के लिए next one अब बात आती है यहां पर surgical management की तो इसमें surgery जो है वो है tympano synthesis यह procedure क्या होता है withdrawal of fluid from the middle ear by inserting a needle catheter through the tympanic membrane अब इस procedure में करते क्या है कि जो आउटर यह यह यहां से एक catheter insert कराया जाता है और इसको tympani membrane तक पहुचाया जाता है ओके वहां पर क्या करते हैं needle के तुरू जो tympani membrane उसमें hole बनाते हैं और hole करते हैं और hole करने के बाद जो भी middle ear से जो भी यहां fluid बरावा है जो भी accumulation हो रखाया उसको aspirate कर लिया जाता है catheter के तुरू ओके एक needle insert की जाती है जिसमें catheter लगावा होता है वो needle से यहां पर hole किया जाता है tympani membrane में और जो भी अंदर collection हो रखाया उसको यहां से aspirate कर लिया जाता है यह procedure होता है tympano synthesis next one यहां पर एक और procedure आता है myringotomy यह क्या होता है इसमें जो tympani membrane उसमें permanent opening कर दी जाती है और permanent opening के तुरू जो भी अंदर fluid accumulate है उसको बाहर निकाला जाता है तो इन में दोनों में यह difference है tympano synthesis में तो क्या कर रहे है hole करके aspirate करें myringotomy में क्या कर रहे है permanent hole बना रहे है ताकि वहां से जो भी अंदर fluid है वो बाहर निकाल लिया जाए बाद में tympanik membrane जब fluid जब पूरा निकाल लिया जाता हो उसके बाद ही लो जाती है automatic okay तो यह तो बात हो गई procedure की surgical next one अब यहां पर बात आती है इसके nursing management की तो यहां पर क्या nursing diagnosis बनेंगे फर्स्ट बनेंगे पेन जो पेन की problem है जो condition हो रही है वो diagnosis बन रहा है related to inflammation and pressure on the tympanik membrane तो यहां पर जो पेन की problem है उसके लिए क्या-क्या interventions देंगे first one है assess and document the location intensity and frequency of pain सबसे पहले हम परसंद से जो भी इस्ती है वो collect करेंगे परसंद पूछेंगे आपको कहां पर pain हो रहा है कितनी frequency में हो रहा है यानि कितना ज़्यादा दर्द हो रहा है यह पता करेंगे next one observe the ear canal for inflammation and swelling and tympanning membrane for readiness अब क्या करना है परसंद की जो ear canal है उसको check करना है autoscope के through okay autoscope के through परसंद की ear canal को check करना है क्यों check करना है inflammation कितना है swelling कितनी है tympanning membrane कितनी damage हो रखिए यह सब SS करने के लिए next one क्या करना है give analgesics such as PCM और use analgesics ear drops अब यहां पर next one person को जो है analgesics देनी है लाइक पेरासीतामोल या ear drops भी दे सकते हैं next one है apply heating paid और warm hot water bottle परसंद को outside से जो है कान पे जो है heating pets वगेरा देने है ताकि ज्यादा से ज्यादा pain relief हो सके यह तो हो गई first diagnosis की बाद next diagnosis है impaired verbal communication परसंद को जो है verbal communication जो है वह impaired हो जाएगा बात करने में दिक्कत होग यह सा क्यों होगा hearing deficient की वज़े से क्यों होगा क्योंकि परसंद को सुनने में दिक्कत हो रही आगर परसंद को सही से सुनाई नहीं देगा तो उसको बात करने में दिक्कत होगी तो इसके लिए क्या क्या interventions लेंगे first one है SS changes in hearing acuity SS audiogram और timpanogram अब करना क्या है परसंद की जो भी hearing acuity उसको टेस्ट करना है कि परसंद का hearing level कितना है उसको कितना सुनाई दे रहा है यह हमको test करना है उसके लिए कैसे test कर सकते है audiogram या timpanogram के through SS कर सकते हैं यह instrument होता है audiogram जिससे परसंद की hearing level का पता लगाया जाता है नेक्स्ट वन है एवर्ट शाउटिंग यू सिंपल एंग्वेज एंड शोर्ट सेंटेंस speak slowly अब जो नर्ज से जो family members उनको करना क्या है पेशेंट के सामने एक तो जोड से चिलाना नहीं है दीरे दीरे बोलना है और को सिंपल सेंटेंज यूज करने है सीधी तरह से बात करनी है patient से ताकि person को सुनने में आसानी हो ok next कोडह की परिपेयर पेशेंट फॉर इयर शर्जरी स सच i… पलाश्टिय अब पर्सन को जो है सरजरी के लिए प्रिपेर बी खरना है, सर्जरी होने वाली है तो उसको प्रीपयर करना है अब नेक्ट सब्सक्राइब इसके बाद monstrous risk of infection यहां पर infection के चांस और ज़्यादा होंगे क्योंकि परसन पर पर्सन ज़ादा प्रॉन है infection के लिए क्यूंकि टिमपेनिंग मेंब्रेन उसमें भी whole ओर तो micro-organism growth होने के chance होंगे तो अगर infection की risk है तो उसके लिए क्या क्या intervention लेंगे यहाँ पर सबसे पहले SS symptoms include otalgia, otoria, hearing loss and vertigo सबसे पहले जो है person में क्या क्या लक्षन दिखाई दे रहे हैं उनको assess करना है like जो otalgia, ear pain है, otoria का means होता है ear drainage, drainage जो रहा है ear से उसको बोलते है otoria, hearing loss and vertigo जो चक्कर आ रहे हैं वगेरा इन सबको assess करना है next one perform otoscopic examination check for drainage in ear canal person को otoscopic examination करना है और देखना है कि कितना drainage हो रहा है किस type का drainage हो रहा है उसमें पस वगेरा तो नहीं है यह सब हमको assess करना है next one है administer antibiotics, antiparatics and anti-inflammatory drugs as prescriber person को next one यहाँ पर antibiotics देनी है, antiparatics देनी और anti-inflammatory drugs देनी है क्यों देनी है, infection, fever और inflammation को कम करने के लिए next one encourage patient for adequate nutrition, rest and exercise and for washing hands frequently, next one हमको patient को क्या करना है encourage करना है कि आपका जो nutrition level उसको maintain करके रखे, आप healthy diet ने दूसरा आप अपने हाथ properly दोएं ताके infection का खतरा कम हो, okay और last यहाँ पर nursing diagnosis आता है, fear or anxiety related to surgical procedure जो patient होगा और जो family members होगे, उनको fear रहेगा, डर रहेगा, anxiety रहेगी surgery से या treatment से related, तो अब यहाँ पर इसके लिए क्या intervention देंगे, सबसे पहले assess and observe patient for anxiety patient को सबसे पहले हमें observe करना है, उससे questions वगेरा करने उससे पूछना है कि आपको कितनी anxiety हो रही है, हमको पता लगाना इस बारे में, okay, next one, explain procedure detail to patient and his family अब हमको क्या करना है, हमने person से जो भी doubt वगेरा है, हमने उससे पूछ लिए, अब हमको जो भी procedure वगेरा है, जो भी treatment है, उसके बारे में patient और family members को अच्छे समझाना है, ताकि उनकी anxiety कम हो, next one, assess vital science timely, जो भी person के vital science है, उनको assess करते रहना है, और last one assess intake and output and individual by doctor, अब जो person का जो intake और output है, कितना वो food वगेरा ले रहा है, कितनी diet ले रहा है, कितना urine pass out कर रहा है, यह सब को maintain करके रखना है, और इसको assess करना है, ओके तो यह बात होगा, इसके nursing management की और यह condition पूरी हो गए, तो अगर आपको इसमें कोई भी problem होता है, मुझे comment करके पूछ लीजे, thank you